Pratham Tehelka news.
सरकार द्वारा धान न लगाने का फैसला वापस लेने के बाद किसान काफी खुश नजर आए और इस दौरान किसानों ने लड्डू भी बांटे। दरअसल सरकार द्वारा अपना ही फैसला वापस लिए जाने को लेकर किसानों ने संघर्ष की जीत बताया है। सरकार द्वारा फैसला वापस लेने के बाद किसान संघर्ष समिति द्वारा एक बैठक बुलाई गई थी। बैठक में किसान नेताओं का कहना है कि किसानों के संघर्ष की जीत हुई है, लेकिन लड़ाई खत्म नहीं हुई। उन्होंने कहा कि किसानों के सामने अभी बहुत से मुद्दे हैं जिनके लिए उन्हें लंबी लड़ाई लड़नी होगी।
आज रतिया के इलाकों इलाके के जो किसान थे वो अपनी जीत हुई है जो धान लगाने की सरकार ने परमिशन दी है उसकी खुशी मनाने के लिए यहाँ इकट्ठे हुए थे और आगे रणनीति रणनीति तैयार करने के लिए इकट्ठा हुए थे। लेकिन सोशल डिस्टेंस को समझते हुए लॉकडाउन को समझते हुए आज जल्दी ही मीटिंग मीटिंग समाप्त करनी पड़ी। यही आज का एजेंडा मेन था।
बता दें कि किसान नेताओं का कहना है कि अभी किसानों के सामने बिजली बिल, घग्गर नदी की सफाई, भूना शुगर मिल को चालू करने जैसे कई मुद्दे हैं और मुद्दों को लेकर लड़ाई लड़ने के लिए किसान तैयार रहें। उन्होंने कहा कि अगर किसान एकजुट होकर लड़ेंगे तो लंबी से लंबी लड़ाई को जीत सकते हैं। वहीं उन्होंने सरकार द्वारा फैसला वापस लिए जाने के संघर्ष को विशुद्ध रूप से किसानों का संघर्ष बताया है और कहा कि कुछ नेताओं में इसे लेकर भी क्रेडिट लेने की होड़ लगी हुई थी।
केवल केवल किसानों की जीत है। वो पार्टियाँ के नेता मतलब बोलने के लिए आए, उनका धन्यवाद, मगर वो ये कह दें भी ये लड़ाई हमने जीत ली, वो मूर्खता है। क्योंकि किसान तपती गर्मी में अपने घर से अपने ट्रैक्टर पे खुद का तेल जल जलाकर फतेहाबाद गए थे, वो ट्रैक्टर ही इतने ज़्यादा थे कि सरकार सरकार को अपना फैसला वापस लेना पड़ा। ये इंटरनेशनल खबर बनी है रतिया के लोगों की, अमेरिका और विदेशों में भी मतलब इंग्लिश अखबारों की सुर्खियाँ बनी हैं। ये बड़ी लड़ाई थी, लोग ज़्यादा निकले थे। यदि कोई नेता ये कह दे मैंने ये करा दिया, फिर वो उसका मेरे मेरे हिसाब से तो मानसिक संतुलन ठीक नहीं है। मगर ये लड़ाई सिर्फ किसानों ने जीती है, ना किसी नेता ने जीती है। मैं तो किसानों को क्रेडिट मानता हूँ जो घर से निकले हैं अपना, जो जो लोग लड़े हैं क्रेडिट तो उनको मिलना चाहिए, भाषण देने वाले को क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए। मतलब अभी चापलूसी करने के लिए ठीक है, कोई राजनीतिक लोग कह रहे हैं हमने जीता आदि, हम ये कह दें ये लड़ाई तो हमने जीती, हमने नहीं जीती, ये तो हमारे हमारा संजोग हो सकता है, मगर ये लड़ाई किसानों ने जीती है।
दरअसल सरकार द्वारा धान की फसल पर फैसला वापस लेने को लेकर किसान काफी खुश नजर आए, जिसके चलते किसानों ने लड्डू भी बांटे और साथ ही मुद्दों को लेकर लड़ाई जारी रखने की भी बात कही। फिलहाल देखना होगा कि बाकी मुद्दों को लेकर लड़ाई कब तक जारी रहेगी, लेकिन जो भी है फिलहाल किसान काफी खुश हैं। प्रथम तहलका के लिए फतेहाबाद से सुनील कुमार की रिपोर्ट।